हेलो दोस्तो कैसे हो आप सब दोस्तो हमारी इस धर्ती ने अपने अंदर कई वहसे और अजूबों को छुपा रखा है जिस पर यकिन करना मुश्किल है कई वहसे ऐसे हैं जिनने सुलजाने के लिए साइन्टेस्ट सालों से लगाता कोशिश कर रहे हैं लेकिन ये वहसे ऐसे हैं जो सुलजी नहीं पाते हैं आज हम आपको ऐसे ही दस जगवों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके वहसे अब तक अंसुलजे हैं स्नेक आइलेंड ब्राजील दोस्तो ब्राजिल का इलाहा दा कुई मारा आइलेंड जो इसनेक आइलेंड के नाम से भी काफी फेमस है इस आइलेंड पर सांपों के संक्या काफी जादा है यहां आपको हर तीन फीट की दूरी पर एक से पांच सांप आसानी से देखने को मिल जाएंगे इस आइलेंड पर इतने सांप होने के पीछे का क्या रहस से है यह आज तक कोई नहीं जान पाया है दोस्तो यह आइलेंड गोल्डन लाइन सेट वाइपर नाम के काफी जहुरिले सांपों का घर है इस आइलेंड पर किसी भी इनसान के जाने पर बेन लगा हुआ है दनाकिल वेगस्तान, इथोपिया दोस्तों इथोपिया में मौझूद दनाकिल वेगस्तान दुनिया की सबसे गर्म जगवों में से एक है जहां पूरी दुनिया में हर जगा पर मौसम बदलता रहता है वहीं इस जगह पर पूरे साल तापमन 48 डिगरी सेल्सियस के आसपास ही बना रहता है कभी कभी तो 145 डिगरी भी पहुँच जाता है यहां पढ़ने वाले इस गर्मी के कारण इस जगह को कुरॉलेश्ट प्लेस ओन अर्थ भी कहा जाता है यहां की गर्मी के कारण यहां के तालब हर वक्त उबलते रहते हैं यह वेगस्तान करीब 62 या मील से अधिक छेतर में फैला है डेथ वैली, अमेरिगा दोस्तों इस जगह को भी यहां पढ़ने वाली गर्मी के लिए ही जाना जाता है यहां पर भी तापमन 130 डिगरी सेल्सियस तक पहुँच जाता है यहां पर साल 1913 में रिकॉर्ड 114.06 डिगरी सेल्सियस तापमन मापा गया था और दोस्तों यहां साल में काफी कम बारिश होती है इसे दुनिया की सबसे गर्म जगह के रूप में भी जाना जाता है यह प्रामिड मंदर के जैसा बना है इसमें चड़ने के लिए सीडिया भी है दोस्तों दुनिया में जितने भी बड़े प्रामिड हैं उन में से यह भी एक है बर्मूडा ट्राइंगल अटलांटिक ओशियन दोस्तो बर्मूटा ट्राइंगल के बारे में तो काफी लोगों को पता होगा इससे दुनिया की सबसे खतरना को रैसमी जगा माना जाता है यहाँ पर ग्रैविटी बहुत जादा है अगर इसके उपर से कोई चीज गुजरती है तो उसका कभी पता ही नहीं लग पाता है कि उसके साथ क्या हुआ ऐसा माना जाता है कि बर्मूटा ट्राइंगल हर चीज को निगल जाता है ये ट्राइंगल तीन जगाओं के बीच में है जिसके कावन इसे बर्मूडा ट्राइंगल कहा जाता है बलट फॉल अंटार्क्टिका दोस्तों ये जगा अंटार्क्टिका में मौजूद है साइंटिस्ट का कहना है कि यहाँ पर आइवन की मात्रा बहुत ही जादा है जिसकी वज़ा से इस फॉल से गिरने वाले पानी का रंग खून की तरह लाल होता है लेकिन दोस्तों साइंटिस्ट अपनी बात पर ही 100% शौर नहीं है कि ये आइवन की वज़ा से ही है या कोई और वज़ा है क्रेनो क्रिस्टल्स कोलम्बिया दोस्तों क्रेनो क्रिस्टल्स कोलम्बिया में बहने वाली एक नदी है जो हर साल मौसम के मताबिक अपना रंग बदल लेती है इस नदी की खासियत कुछ ऐसी है कि ये हर मौसम के साथ अपना रंग बदलती है यहाँ पर सिर्फ गर्मी में पानी लाल रंग का हो जाता है मगर कभी कभी इसका रंग नीला, पीला, नारंगी और हरा भी हो जाता है यहाँ पर बहुत से अजीबों गरी पेड़ पौधे पाए जाते हैं इसमें कोई भी जीव नहीं रह पाता है इसमें बस कुछ बैक्टीरिया ही पाए जाते हैं D.Nesca Lines, Hetty पेरू में हैं यहाँ पर कुछ ऐसी लाइन्स बनी हुए हैं जिन्हें देखने पर कभी तो इनसान कभी किसी जानवर या कभी कुछ और ही दिखाई देगा इसमें एक हैवानी की बात तो ये है कि इसको अगर आप पाच जाकर देखेंगे तो कुछ भी दिखाई नहीं देगा क्योंकि ये सिर्फ उंचाई से ही दिखाई देती हैं सालों की रिसर्च के बाद भी इसके बारे में कुछ जादा जानकारी नहीं मिल सकी है बस इतना पता लग पाया है कि ये बहुत ही परानी है जेकबस वैल अमेरिका दोस्तों ये काफी वैसमी जगा है यहाँ पर अब तक सौ से भी जादा लोग गायब हो चुके हैं लेकिन आप जानका हैवान होंगे कि इतने लोगों के गायब होने या मरने के बाद भी यहाँ पर लोग गूमने और नहाने जाते हैं इसमें नहाते समय ही पता नहीं लोग कभी कभी गायब हो जाते हैं इसमें हमेशा लोग गायब नहीं होते हैं लेकिन इसमें लोग गायब कैसे क्यों और कब हो जाते हैं अभी तक पता नहीं चल पाया है यह जगा बिमवली अमेरिका में है तो दोस्तों ये थी दुनिया की कुछ वैसमई और अजीब जगा हैं अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए